ये है गाना पॉड्कास्ट ओरिजिनल बेहद सिर्फ गाना पर पिछले एपिसोड में आपने रिदिमा की लाइफ के बारे में जाना कि कैसे उसकी माँ उसको और उसके पापा को पैसे के लिए छोड़ कर चली जाती है और एक होटेल रूम में बैठ कर रिदिमा अपने कस्टमर का इंतिजार करते हुए अपने पापा को याद करती है अब आगे ममा की जाने के बाद कुछ दिन तक उनकी बहुत याद आती रही पर पापा की प्यार ने उसे सब कुछ भुला दिया पापा को अपनी बच्ची की बहुत विक्र थी उन्हें पता था उनकी सोना ममा के साथ इसलिए जाने से इंकार कर गई क्योंकि उसे पापा को अकेले नहीं छोड़ना था और उन्हें अब भी अपनी चोटी सी मासूम बच्ची का बहुत ख्याल रखना था जिन्दगी गुजरती जा रही थी और अब तो रिद्यमा बारवी क्लास में आ चुकी थी वे पढ़ाई में अवल थी सुरेली आवाज में जब वो पापा के पसंद के भजन गाती तो राज चलता राही भी थोड़ी देर के लिए रुप जाता और खुबसूरत इतनी थी कि कभी-कभी शशांग को शक होता उस उपरवाले ने शायद अपने स्वर्प की अप्षरा को धर्ती पर भेज दिया है उन्हें अपनी बेटी पर जितना गर्व होता उससे जादा कभी-कभी चिंदा भी सताती थी कि इस दुन्या की नदर से अपनी सोना को बचा कर कैसे रखे उन्हें अपनी बेटी को उच्च शिक्षा दिलवानी थी पर इसके लिए उन्हें बहुत सारे पैसों का भी इंतिजाम करना था पर कैसी करें ये समझ में नहीं आता यू तो रिदिमा के सामने वो इन बातों को नहीं कहते थे पर अंदर ही अंदर इसी चिंदा में खुलते जा रहे थे एक दिन शायद इनी खयालों में गुम स्कूल से अपनी साइकल पर वापिस आ रहे थे सामने से आता ट्रक उन्हें नजर आया ही नहीं और ट्रक ड्राइवर की कोशिशों के बावजूद वे अपनी साइकल समेत ट्रक के नीचे चले गए शशांग की जान तो बच गई पर वो अपाहे जो चुके थे और एक जटके में रिदिमा और उनकी दुनिया बिखर गई रिदिमा को समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे कहां जाए किस से मदद मांगे अपनी इस चोटी सी जिंदगी में उसने सिर्फ मम्मा को जाना था और पापा को कोई रिष्टेदार कोई अपना किसी को नहीं जानती थी वो पापा से सुना था कि मम्मा से शादी करने की वज़े से पापा के घरवालों ने उनसे रिष्टा तोड़ दिया था और फिर पापा ने कभी भी घर की तरफ रुख नहीं किया कुछ साल पहले पापा को खबर मिली थी कि दादा जी का दिहान थो गया है दादी तो पापा के बच्पन में ही गुजर गई थी बस अब एक छोटे भाई थे पर पापा को उन्होंने दादा जी के चले जाने का समवाद भी नहीं दिया पापा को हॉस्पिल से घर तो ले आई थी रिदिमा पर पापा की नौकरी जा चुकी थी और रिदिमा भी इतनी पड़ी लिखी नहीं थी कि पापा की नौकरी उसे मिलती हाँ उन्होंने कुछ रकम जरूर दिये थे जिन में से आदे तो पापा के इलाज में ही खर्श हो गए उसने खुद कोई छोटा मूटा काम ढूणने की सोची भी थी पर लोगों की अजीब नजरों से उसे देखना मानो वो कोई खाने की वस्तु हो उसे डराने लगा था इसलिए उसने बाहर निकल नहीं छोड़ दिया एक दिन वो पापा के पास बैठी अपने ख्यालों में गुम थी पापा ने उसे पुकारा सोना बेटा रिदिमा ने जट से उत्तर दिया हाँ पापा कुछ आईए आपको बेटा वो अलमारी खोल और उसमें एक चोटा सा बक्सा है उसे मेरे पास लिया रिदिमा जाकर वो बक्सा ले आई तो शशांक ने उसे खोलने को कहा रिदिमा ने हैरानी से देखा उसमें कुछ फोटों है पापा के बचपन के उनके पापा और भाई के और मम्मा से विवा के कुछ तस्वीरे है रिदिमा ने हैरानी से पूछा अब इन तस्वीरों का क्या करोगे पापा पापा ने सरहला कर ना कहा फिर बोले देख एक बीसी पोटली होगी तेरि मासी की चिथी है, उसमें तेरी मासी का पता है, वो निकाल, रद्धिमा कहती है पर उसका क्या करोगे पापा, शशांक कुछ देर चुप रहे, फिर एक आह बर कर बोले, तेरी मा से बहुत अच्छी है सोना तेरी मा से भी अच्छी वो मेरी बच्पन की दोस्त थी पर मुझे प्यार हुआ उसकी बड़ी दीदी तेरी मा से पर वो बहुत खुश हुई थे अपने दीदी से भी बहुत प्यार करती थी पर तेरी माँ को वो पसंद नहीं थी शक करती थी हम पर इसलिए तेरी मासी ने हमारे साथ मेल जोल बंद कर दिया रिद्यमा कहती है पर इतने दिनों बाद वो क्या सूचेगी पापा क्या उन्हें पता है कि माँ हमारे साथ नहीं है कोई मदद या तेरे लिए कुछ करना हूँ तो वो हमारे साथ है पर मैंने ना कह दिया था लगा था अपनी लड़ाई खुदी लड़ना ठीक है वैसे भी उसकी शादी हो चुकी थी और वो ससुराल में रहती थी पर अब लगता है एक वही है जो हमारी कुछ साहिता कर सकती है रदिमा पूछती है पापा फोन नंबर नहीं है आपके पास शशांक ने सर हिलाते हुए उत्तर दिया नहीं बेटा ये पता ही है मेरे पास मुझे पैन दे मैं एक पत्र लिखता हूँ और हो सकता है कुछ साहिता मिल जाए आज मजबूरी बया कर रहे थे उसने पापा को कागज और पैन देते हुए भगवान से प्रार्थना की हे भगवान पापा आज पहली बार किसी से साहिता मांग रहे है उन्हें निराश मत करना भगवान जी ने निराश नहीं किया था मासी पत्र मिलते ही आ गई थी साथ में मौसा जी और उनका बेटा सोनू था रिदिमा को मासी बड़ी प्यारी लगी और सोनू तो बहुत ही प्यारा था अपनी दिदी से मिलकर बड़ा ही खुश था पर मौसा जी कुछ ठीक नहीं लगे यूँ तो पापा से बड़ी साहनुभूती दिखा रहे थे पर उनकी नजरें रिदिमा को अपने बदन पर घड़ती हुई नजर आई इसलिए वो मौसा जी से थोड़ी दूर रहने की कोशिश करने लगी पर जब मौसा जी ने उन्हें मुंबई अपने घड़ ले जाने का प्रस्ताफ दिया तो रिदिमा से ज्यादा मासी चौक पड़ी हम आते जाते रहेंगे पर मौसा जी ने तुरंद उत्तर दिया ये क्या कह रही हो साधना जीजू इस हालात में एक जवान बच्ची को लेकर अकेले कैसे रहेंगे वहाँ हम सब है न रिदिमा माँ ठीक रहेगी और जीजू का भी हम खयाल रखेंगे रिदिमा समझ गई थी कि मासी इस फैसले से बिलकुल खुश नहीं पर क्यूँ ये बात वो समझ नहीं पाई पर उन सब में सबसे ज़्यादा खुश तो सोनू था जिसे एक प्यारी सी सोना दीदी मिली थी फिर दूसरे ही दिन रिदिमा अपने पापा को लेकर मुंबई आ गई जो उसके लिए बिलकुल अपरिचित और एक बड़ा सा शेहर था और बिलकुल भी नहीं भाया था मुंबई जैसे अंजान जगाह पर आना और वहां के वातावरिन के साथ खुद को एड़्यस करना मुश्किल हो रहा था पापा खुश थे क्योंकि मासी उनका बहुत ख्याल रखती थी और धीरे धीरे उन्हें दो-चार बच्चे भी मिल गए थे जो घर पर उनसे पढ़ने आ दे थे उनका मन लगा रहता था पर रिद्यमा खुश नहीं थी कॉलेज में दाखिला तो ले लिया था और महलने की कुछ लड़कियों के साथ कॉलेज जाने के लिए दोस्ती भी हो गई थी पर रास्ते में चलती हुए नुकड पर खड़े आवारा लड़कों की फप्तियां उसे अजीब सी लगती थी उसकी सहेलियां तो मुंबई की थी उन्हें इन सब चीजों की आदत थी कभी वो धड़ा-धड़ गालियां बकती या कभी सैंडल उतार कर उन पर फेंग देती रद्यमा को ये सब अच्छा नहीं लगता था बाहर ऐसी स्थिती थी तो घर की कुछ खास नहीं थी घर में मासी और सोनू तो उसके अपने लगते थे पर मौसा जी बड़े अजीब थे उनका रद्यमा से बात करने के बहाने पास आना जोने की कोशिश करना रद्यमा के लिए अर्थ हैनिया था इसलिए वो रोज कॉलेज जाती थी जिससे कम से कम कुछ समय तक मौसा जी के नजरों से बच सके अगले एपिसोड में जानियेगा कि कौन है वो नीली आखों वाला लड़का जो रिद्यमा को नुकड और कॉलेज में घूरता रहता है सुनना ना भूलियेगा